अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि सब मज़े में होंगे। और Flavus spoken English Academy में आप सभी का स्वागत है, इस्तकबाल है, वेलकम है। ये हमारा उन्नीसवां लेक्चर है। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक अठारह लेक्चर कामयाबी के साथ मुमकिन मुकम्मल हुए हैं और आपका उन्नीसवें लेक्चर में स्वागत है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अगर आपको फ्री में इंग्लिश स्पीकिंग सीखना हो या spoken english जिसको कहते हैं, अगर वो फ्री में सीखना है तो हमारा चैनल ज्वाइन कर लें, यूट्यूब चैनल जो है फ्लेवर Flavus Academy के नाम से, या आप हमारे व्हाट्सएप पे भी हमको ज्वाइन कर सकते हैं। और व्हाट्सअप नंबर है eight triple nine one five six two six one. तो चैनल ज्वाइन करने के साथ में चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबाएँ ताकि आपको जहाँ जो भी नया लेक्चर अपलोड होता है तो उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। और व्हाट्सअप ज्वाइन करने का फ़ायदा ये है कि आपको अगर लेक्चर के ताल्लुक से कुछ भी डिस्कस करना हो तो वो व्हाट्सअप पे आप डिस्कस कर सकते हैं। और जैसे कि आप देख रहे होंगे कि उन्नीसवां लेक्चर है, अठारह लेक्चर पहले हो चुके हैं, तो जो लोग बाद में जुड़ रहे हैं हमसे, जो अभी जुड़ रहे होंगे, तो उनसे गुजारिश है कि जो पहले के अट्ठारह लेक्चर हैं वो हमारे चैनल पे जाके देख लें सिलसिलेवार, ताकि आपको चीज़ें आसानी से समझ में आएँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और आज जो हम जैसा पिछला किसी लेक्चर में मैंने दो तीन लेक्चर पहले बताया भी था common idioms के बारे में कि जो idioms होते हैं उसका फ़ायदा ये था एक तो कि आपकी जो इंग्लिश होती है वो सुनने वाले को अच्छी लगती है। आप जो नॉर्मली इंग्लिश बोलते हो, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट वाली जो ग्रामर्स आपको बताई जाती है, उससे जल्दी कोई इम्प्रेस नहीं होगा। लेकिन अगर आप अपने इंग्लिश में idioms का इस्तेमाल करेंगे तो सामने वाला ये समझ जाएगा कि आप एक इंग्लिश बोलने के माहिर इंसान हो और वो आपसे इम्प्रेस हो जाएगा। तो ये सबसे बड़ा फ़ायदा है idioms का। और दूसरा फ़ायदा ये है कि जब कोई आपके सामने इडियम बोलेगा तो आपको उसका मतलब भी पता होना चाहिए, क्योंकि इडियम क्या होता है, इडियम वो होता है कुछ अल्फाज का ऐसा मजमुआ होता है कि जिससे जो आप डायरेक्ट जो पढ़ोगे तो उससे जो मायने समझ में आता है वो मायने उसका होता नहीं है। idioms का मायने एक अलग होता है। ये मायने कौन बनाता है? ये उसके बोलने वाले बनाते हैं, ज़बान के बोलने वाले। ये कोई फिक्स इसका फार्मूला नहीं है कि ये कैसे बनेगा, लेकिन बस कुछ जो अल्फाज एक साथ बोलते बोलते उसका कुछ ख़ास मकसद निकलने लगता है और वो मतलब निकलने लगता है और वही मतलब उसका एक्सेप्टेबल हो जाता है। तो अगर आप उस मतलब को नहीं जानोगे तो अगर कोई वो चीज़ आपके सामने बोलेगा तो आप गड़बड़ कर जाओगे। जैसे कि मैंने आपको एक जोक सुनाया था कि एक देहाती के अंग्रेज़ के साथ ट्रेन में सफ़र कर रहा था। अब अंग्रेज़ का जो मुंह था उसने देखा कि आगे से एक टनल आ रही है, सुरंग आ रही है, तो उसने कहा, देहाती से कहा, देहाती खिड़की पे खड़ा था, तो उसने कहा कि लुक आउट। लुक आउट का एक इडियम है, इसका मतलब होता है कि होशियार हो जाओ, चौकन्ने हो जाओ, मोहतात हो जाओ। लेकिन वो देहाती था, उसने लुक आउट का तर्जुमा कर दिया, लुक यानी देखो, आउट यानी बाहर, बाहर देखो। तो उसने जैसे ही बाहर सर निकाला और टनल आ गई, और आप समझ सकते हैं उसके बाद क्या हुआ होगा। तो इसीलिए idioms का जानना बहुत ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं। आज का पहला हमारा इडियम है बीटिंग अ डेड हॉर्स। इसका क्या मतलब है?
इसका मतलब है कि गिविंग टाइम और energy to something that is ended or over, यानी किसी ऐसी चीज़ या किसी ऐसे मकसद में अपना टाइम और एनर्जी, वक्त लगाना, ताकत मेहनत करना, अपने पैसे लगाना किसी ऐसी चीज़ में जिसका कोई फ़ायदा नहीं है, जो चीज़ ख़त्म हो चुकी है। जैसे आप कोई कंपनी चला रहे हो, एकदम बर्बाद हो गई हो और उसके दोबारा चलने की कोई उम्मीद ना हो, फिर भी आप उसमें जाके रोज़ मेहनत करें और पैसे लगाएं, तो वो सब पैसे और मेहनत जो है वो दोबारा डूब नहीं वाला है, उसमें और कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो आपका ख़त्म हो चुका है। तो ऐसी जगह पे टाइम एनर्जी लगाना जिससे कोई फ़ायदा ना होने वाला हो, तो उसको कहते हैं बीटिंग अ डेड हॉर्स, यानी मरे हुए घोड़े को मारना। क्यों भाई, मरे हुए घोड़े को मारने से कुछ फ़ायदा होता है? कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो ये वही अमल इसी तरह से कि किसी ऐसी चीज़ में मेहनत करना जिसका कोई फ़ायदा नहीं हो, क्योंकि मरे हुए घोड़े को मार के भी आपको क्या फ़ायदा, वो तो पहले ही मरा हुआ है, उससे कोई फ़ायदा नहीं। अब इसकी एग्जांपल क्या है? इसकी एग्जांपल ये सुन पढ़ लीजिए कि he already told you no, don't beat a dead horse, यानी वो तुमको मना कर चुका है, अब मरे हुए घोड़े को मारने से क्या फ़ायदा। यानी आप कहीं किसी को आप अपने दोस्त को कहें कि यार मुझको चलना है, घूमने चलना रहेगा अपने को, और वो मना कर दे, फिर भी आप उसके पीछे पड़े रहोगे यार प्लीज़ चल प्लीज़ चल, तो उसके उस वक्त कहेंगे कि यार पहले ही मना कर चुका, अब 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 मरे हुए घोड़े को दोबारा मत मारो और मत मारो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो इडियम है बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स। इसका मतलब क्या है कि the choice or solution has all of the advantages of two contrasting things at the same time, यानी कोई ऐसी चीज़ करना जिसमें दो मुख्तलिफ फ़ायदे आपको मिले, एक साथ दो तरीके के फ़ायदे मिले। इसको अच्छे तरीके से समझने के लिए एग्जांपल देख लेते हैं तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि एग्जांपल क्या है। Working from home is a huge plus, you have the luxury of staying at home and you get the benefits of having a job, it is the best of both worlds. क्यों ऐसा एग्जाम्पल? इसका मतलब क्या हुआ कि जब आप घर से काम करते हो तो आपको घर पे रहने का भी मौका मिल जाता है और आपकी सैलरी भी चालू है, आपकी इनकम भी चालू है, तो ये दोनों फ़ायदा हुआ ना। आप जब काम करने जाते हो तो घर पे नहीं रह पाते हो, तो अगर काम करने जाओगे बाहर तो आपको एक ही फ़ायदा मिल रहा है, क्या? पैसे मिल रहे हैं। दूसरा फ़ायदा जो था घर पे रहने का वो नहीं मिल रहा था। लेकिन जैसे कि आजकल जानते हो कि कोविड की वजह से अक्सर लोग घर से काम कर रहे हैं, तो ऐसे में उन लोगों को दोनों दुनिया का फ़ायदा मिल रहा है, घर पे रहने को भी मिल रहा है और सैलरी भी मिल रही है। तो उनको कहेंगे कि यार तुमको तो दोनों दुनिया मिल गई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आता है आपका क्विज़। तो आज का क्विज़ ये है कि मैं यहाँ पर एक इडियम दे रहा हूँ, मिस द बोट। अब इस इस इडियम के चार यहाँ पे मतलब दिए हुए हैं, इसमें से सही मतलब कौन सा है उसका नंबर लिख कर मेरे को भेजना है। तो मैं क्वेश्चन एक बार पढ़ देता हूँ। Identify the meaning of the idiom miss the boat. Option A, let too much time go by to complete a task. Option B, long for something that you don't have. Option C, miss out on an opportunity. और option D, not know the difference between right and wrong. तो यहाँ पे ये चार ऑप्शन है, आपको इसमें से कौन सा सही लग रहा है उसको मेरे को नंबर लेके भेज दीजिए। इसका टाइम रहेगा कल शाम में पाँच बजे तक।
आ, मैंने टाइम थोड़ा सा बढ़ा दिया है क्योंकि अक्सर लोगों को उसी वक्त टाइम नहीं मिलता है वीडियो देखने का। तो बहुत से लोगों ने कहा कि कम से कम चौबीस घंटा देना चाहिए ताकि, क्योंकि हर आदमी का शेड्यूल अलग होता है। अगर मैं रोज़ शाम में लेक्चर डालूँ और रात में जवाब मंगाऊँ तो बहुत से लोग उसी टाइम पे बिज़ी रहते हैं, तो वो लोग कभी नहीं भेज पाएंगे। तो चौबीस घंटे का मैंने साइकिल बना दी है कि वीडियो जब भी अपलोड होगा उसके तकरीबन चौबीस घंटे बाद तक आप जवाब भेज सकते हो। तो कल शाम में आपको पाँच बजे तक इसका जवाब भेजना है, जो सही ऑप्शन है उसको पर्सनली भेजना है। और आ, कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट करने की। और सबसे अहम बात कि आप गूगल की मदद ले सकते हो। ये क्विज़ रखने का ये मतलब नहीं है कि आपको जो पता हो उसी के हिसाब से बताएं। आप गूगल कर सकते हो, ढूंढ सकते हो, नेट पे ढूंढ सकते हो, उसको चीटिंग नहीं कहेंगे क्योंकि मैं आपको अलाउ कर रहा हूँ। और इसका फ़ायदा ये होगा कि जब आप चीज़ वो ढूंढ के लिखोगे, अगर नहीं आती और ढूंढोगे और ढूंढ के पढ़ोगे तो उसके उस वो तो आप जानोगे ही, उसके साथ में दूसरी चीज़ें भी जान जाओगे। और जब कोई चीज़ आदमी ढूंढ के मालूम करता है तो वो चीज़ भूलता नहीं है, वो चीज़ हमेशा याद रहती है। तो ये आपको कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज भी मिल जाएगी ढूंढने में, और ये जो चीज़ आपको मालूम पड़ेगी ये हमेशा याद रहेगी। तो आप इसको गूगल कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा idiom है biting off more than you can chew. इसका जो लिटरल तर्जुमा ये होता है कि इतना काट लेना जितना आप चबा भी ना पाओ, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि कोई इतने काम लेते जाना जिसको आप पूरा ना कर पाओ। जैसे आपको किसी ने कहा कि मेरा ये काम कर दोगे, आपने कहा कि हाँ। फिर आपका दूसरा दोस्त आता है कि यार मेरे साथ घूमने चलोगे, आप कहोगे कि हाँ। फिर आपके पेरेंट्स में से कोई कहता है कि बाज़ार से सब्ज़ी ला दो, आप कह देंगे कि हाँ। फिर आपको कोई टीम आती है, कहते हैं कि क्रिकेट खेलना है, आप उसको भी कहते हैं कि हाँ मैं चलूँगा। अब आपके पास चौबीस ही घंटे हैं एक दिन में आपको ये सब काम करने हैं, तो आप सबको हाँ तो कहते जा रहे हो लेकिन कर नहीं पाओगे, किसी न किसी को बाद में मना करना पड़ेगा। तो यही चीज़ है वो कि biting off more than you can chew, यानी इतना काट लेना जितना आप चबा ना पाओ। समझ में तो आ गई होगी बात इससे। फिर भी एक एग्जांपल देख लेते हैं कि by accepting accepting two part time jobs he is clearly biting off more than he can chew. यानी कोई आदमी है दो जॉब एक साथ कर रहा है तो बिल्कुल वाज़ेह है कि वो ज़्यादा काट रहा है, उतना ज़्यादा काट रहा है जितना वो चबा नहीं सकता, उससे ज़्यादा वो काट रहा है। क्योंकि दो जॉब एक साथ करना आसान नहीं है, दोनों में टाइम देना पड़ेगा, तो कितना टाइम दे पाएगा, फिर उसको सोना भी है, घर पे भी रहना है। तो इसीलिए कहेंगे कि by accepting accepting two part time jobs he is clearly biting off more than he can chew. आप ये देख रहे होंगे कि मैं हर स्लाइड के साथ में एक फ़ोटो भी लगा रहा हूँ, इसी इसलिए लगा रहा हूँ कि इमेजेस के साथ में चीज़ें याद रखने में आसानी होती है, तो इसीलिए एक फ़नी टाइप की इमेज लगा दे रहा हूँ ताकि आपको याद रखने में आसानी हो। आगे बढ़ते हैं, अगला idiom है डोंट जज a book by its cover. इसका क्या मतलब हुआ कि किसी किताब को उसके जो कवर होता है उससे जज मत करो। मतलब अक्सर क्या होगा, आप देखते होंगे कि किताब का मटेरियल बहुत अच्छा होता है अंदर, लेकिन ऊपर से जो कवर होता है बहुत पुराना धुराना हो तो आप क्या कहोगे कि यार किताब अच्छी नहीं लग रही है। या आप अक्सर जो लोग किताब खरीदते होंगे वो ये देखते होंगे कि जब वो किताब खरीदने जाते हैं तो जिस किताब का कवर खूबसूरत लगता है तो उनके दिमाग में आती है कि किताब अच्छी होगी, लेकिन अक्सर ऐसा नहीं है, ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि कवर बहुत अच्छा हो लेकिन किताब के अंदर कोई मटेरियल ख़ास ना हो, या ये भी हो सकता है कि कवर एकदम नॉर्मल सा हो और अंदर मटेरियल अच्छा हो। तो किसी भी बुक को खाली उसका कवर देख के फ़ैसला नहीं करना चाहिए कि अच्छी है कि बुरी है। यानी ये चीज़ आप सब पे अप्लाई कर सकते हैं, किसी इंसान की ज़ाहिरी है हालत देख कर उसके बारे में फ़ैसला मत करो।
जैसे इसका आजकल तो बहुत अच्छा एग्जांपल है कि आप जैसे मार्क ज़करबर्ग को देखते होंगे, जो फेसबुक का फाउंडर है, फेसबुक का ओनर है, क्या है वो, उसको आप देखोगे तो एकदम नॉर्मल सी टी शर्ट और जीन्स पहने रहता है, लेकिन वो दुनिया के टॉप टेन अमीर लोगों में से एक है। तो अगर उसको आप बाहर कहीं मिलोगे तो आप कभी सोच भी नहीं पाओगे कि ये आदमी इतना अमीर होगा। तो उसके ऊपर एग्जांपल बिल्कुल सूट करती है कि डोंट जज a book by its cover, यानी किसी की ज़ाहरी देख दिखाव से, ज़ाहरी अपीयरेंस से बाहर से कैसा है उसके हिसाब से उसके अंदरूनी हालात का अंदाज़ा मत लगाओ। तो इसका मीनिंग जो दिया है कि not judging something by its initial appearance, यानी वही वही बात जो मैंने बताई कि ज़ाहरी देख रख रखाव से किसी के असली हालात का अंदाज़ा मत लगाओ। अब इसकी एग्जांपल ये है कि that man may look very small and insignificant but don't जज a book by its cover, he is a very powerful man in his circle. यानी वो शख्स जिसको तुम देख रहे हो वो देखने में तो बहुत छोटा मोटा आदमी लग रहा है, गरीब सा आदमी लग रहा है, लेकिन उसको इस बुक को डोंट जज a book by its cover, वो इंसान हकीकतन में बहुत पावरफुल है। और ये आपने ये तो आप लोगों से बहुत से लोगों ने देखा होगा, आपकी जान पहचान में कोई ना कोई ऐसा इंसान होगा जो बनने देख देखे देखा देख दिखाओ में एकदम नॉर्मल से इंसान होगा, ना उसके कपड़े साफ अच्छे रहते होंगे, ना कोई जूता पहनने का शौक होगा, लेकिन उसकी पावर बहुत रहती होगी, बहुत मतलब बोले तो जितना दिखता है उससे ज़्यादा वो पावरफुल रहता होगा। और जैसे कि यहाँ पे एक मैंने कैट बनाई है और उसके पीछे जो उसका अक्स आ रहा है वो एक शेर जैसा दिख रहा है। तो ये ये वही बात हुई कि अगर कोई सिर्फ अक्स देख लेगा उसका तो वो जज करेगा कि यहाँ पे शेर बैठा है, लेकिन जब हकीकतन देखेगा तो सिर्फ बिल्ली रहेगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आ, ये है आखिरी है कि लास्ट इडियम ये क्या, doing something at the drop of a hat, यानी कोई चीज़ बहुत जल्दी करना, एकदम किसी चीज़ को करने के लिए रेडी रहना। जैसे आप क्रिकेट खेलने के शौकीन होंगे अगर, तो जैसे कोई आपसे कहेगा कि क्रिकेट खेलने चलोगे तो आप फ़ौरन तैयार होगे, एक टांग पे खड़े हो जाओगे कि हाँ भाई उसको क्रिकेट खेलना चलना है। तो इसी को कहते हैं कि doing something at the drop of a hat, यानी कोई भी काम करने के लिए बिल्कुल ईगर रहना, एकदम तैयार रहना, एकदम रेडी रहना, ज़्यादा सोचना समझना नहीं, जैसी वो चीज़ का ऑर्डर हो आप वो काम कर दो। एग्जाम्पल क्या है, we are all packed and ready to go, we can leave at the drop of a hat, यानी हम लोग बिल्कुल तैयार हैं, सब पैकिंग हो चुकी है, सब सामान की तैयारी हो चुकी है, जब भी निकलना रहेगा फ़ोन करो, हम लोग फ़ौरन निकल जाएंगे, एकदम हम लोग ड्रॉप ऑफ अ हैट पे निकल जाएंगे, यानी फ़ौरन निकल जाएंगे। और यहाँ पे जो मैंने इमेज दी है उसमें भी एक एग्जांपल आ गई है कि Max is ready to go at the drop of a hat, यानी ये एक इंसान है मैक्स जो आप देख रहे होंगे छोटा सा बना हुआ है और वो रनिंग करने के लिए तैयार है। रनिंग कब करेगा, जैसे ही जो आदमी उसके बाजू में खड़ा है, जैसे ही अपना हेड गिराएगा वो रनिंग करने लग जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा। idioms का जानना बहुत ज़रूरी है, इसको आप हल्के में ना लें। जितने ज़्यादा से ज़्यादा इडियम आप मैं लेक्चर में बता रहा हूँ तो पढ़ ही ली, उसको लिखें भी, उस पर और मज़ीद मश्क करें, और इसके अलावा नेट पे से और इडियम भी पढ़ते रहें। इडियम का जानना बहुत ज़रूरी है अगर आपको अपनी इंग्लिश अच्छी करनी हो। और आखिर में जैसे कि मैं आपको और बताते चलूँ कि आप में से जो आपकी पहचान वाले को जो भी अगर किसी को spoken english या नीट की क्लासेस फ्री में ज्वाइन करनी होगी बायोलॉजी की, तो ये व्हाट्सअप नंबर है eight triple nine one five six two six one, इस पर उनको ज्वाइन करा दें। या किसी को अगर फ्री करियर गाइडेंस चाहिए हो तो, तो उसके लिए भी यही व्हाट्सअप नंबर है eight triple nine one five six two six one. तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही, अ, अगले लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू.